कि बिल्कुल बिल्कुल अच्छा अभी वापस आते हैं और यह जिसी बहुत सारे राज्यों ने ग्लोबल टेंडर फ्लोट किया है वैक्सिन के तो क्या बिहार भी ऐसी कुछ प्लानिंग कर रहा है कि ग्लोबल टेंडर के लिए भी अब लोग ने इस पर नहीं सुचा है पहले देखते हैं कि क्या इस्थितिया बनती हैं घर से काम करने के भी बहुत अच्छे नतीजे होते हैं इस तरह से ग्लोब्मेंट ऑफ इंडिया ने रोड मैप दिया है कि हम ले जुलाई से लेके डिसमबर तक सब्दोस औरोड वैक सरकार का हिस्ता नहीं हो पर भी हर सरकार के हिस्तिदार का प्रदेश अच्छे हैं हमें पेशेंस ली अपने कंट्री का ही वैक्सिन्स यूज करना चाहिए एक महीने में कोई बहुत खरगडा कर मैं जानता हूं चुलाई में हमारे पास नंबर ऑफ वैक्सिन्स बहुत ज्या बढ़ा इंफ्राइस्ट्रक्चर इंवाल्व होता है और मुझे नहीं लगता है कि मेट्रो छोड़ करके आप जो कैपासिटी हमारी प्रोडक्शन की रहे अगले महीने से उसको आप यूज भी करते हैं अभी अभी वीवी बात हो रही है कि शायद जो थर्ड वेव आएगा उसमें वाइरस एक नया होस जोंडेगा जो कि शायद बच्चे हो सकते हैं तो क्या बिहासरकार उसके लिए भी प्रयास में है कि वो थर्ड वेव के लिए अगर आता है तो उसके लिए हम कुछ उपाई ढूंडें बैट पना जैसे MP में कल देख रही थी कि उन्होंने हजार बैट के एक टेंफरी हॉस्पिटल बनाया है तो क्या बिहासरकार भी ऐसे कुछ कदम उठाने के सोच रही है इसमें बिहार को एक अपना इन्हेरेंट एक साइडवांटेज ने बच्चों के लिए पहले से बनाया हुआ हुआ है चुकि AES वह इस्टर्ड यूपी और बेट का क्लेवल मुझफर पूर में आलरी एक निकू मौजूद है इंटर्सिप के लिए इस के चलते हर पीएस्टी को हम लोगों ने आलरी प्रिपेर करके रखा हुआ है बच्चों के लिए अलग से टेस्ट करने के लिए है बच्चों के अलग से यह जो अभी सीजन है और बिहार सरकार में दो साल पहले जो हुआ था उसके बाद हम लोगों ने बहुत ही अच्छे से उसकी तैयारी की हुई है और वो तैयारी अगर भविश्य में कुछ होता है तो काम आएगी और मुझे अभी भी लगता है कि इसको कुछ जादा बढ़ा करके किया जा रहा है और पट्टा का एम सो अल्रेडी जो को वैक्सिन के लिए जो ट्रायल है उसका एक पार्ट है तो हमें इंस्टेंटली हमें मिल भी जाएगा कि प्यार में आगे क्या होने जाए